यह नीचे गिरेगा और इसको लगाऊंगा यह देखें यह नीचे गिर रहा है यह देखें यह सारा स्टील है माशाला से यह देखें यह देखें सूपर दूपर ओफर वाली चीज़ आगी है सोफा कम बैड स्टील में लकडी में तो आपने बहुत सारे देखें होंगे यह आ आपका सुफा कमबेड किस तरह का ये देखें. बिस्मिल्याराइम असलाम लेकूं मैंनों भाईयों कैसे आप उमीद करता हूं छिक ठाक होंगे फिट फाट होंगे खुश बाच होंगे मैं हूँ आपका भाई जमशेद बदर और आप देख रहे हैं बिजनस आइडियाज विद जमशेद बदर दोस्तों मैंनों भाईयों ज के साथ एक नहीं प्लेस के साथ आपका भाईया आपके सामने हाजर होता है और आज मैं आपको बड़ा स्पेशल किसम का फरनीचर दिखाने वाला हूं क्यूंकि लकड़ी का फरनीचर देख देख के आप लोग भी तंगा चुके हैं पोशिश वाला फरनीचर भी देख आते हैं तो जैसे ही आप घाजी चौक क्रॉस करते हैं आपकी राइट साइट पर हाफिज स्टील आर्ट आपको मिलेगा अगर आप आते हैं अक्वर्चों की तरफ से तो घाजी चौक से पहले आपके लेफ्ट साइट पर बहुत बड़ा साइन बोर्ड लगा हुआ हूए वहां पर इनका सेटप है बहुत अच्छे तरीके से ये लोग डील करते हैं इनकी फरनीचर की गरेंटी होती है बीच साल आज की इस एपिसोड में हमारे साथ होंगे जलफकार भाई उन्हें की तरफ चलते हैं लेकिन उनकी तरफ जाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न पाकिस्तान नहीं बिलके लहौर की वाहिद शॉप है जहां पर आपको टोटली अगर हम चारपाई की बात करें अगर हम जूले की बात करें दिवान की बात करें सोफा सेट की बात करें बैट की बात करें ड्रेसिंग की बात करें शोकेस की बात करें हर चीज आपको यहां प करभी कहा है सेंट ठाक है सबसे पेहले तो आपAPPो मुबारी को बहुत-बहुत कि है आप ने अय। तरक्टी करके माशलासे पाउड़ पश्राट से एक बिरांच आपने ल़हूर में कर लिए उसके लिए आपको बहुत मुबारी को में तरफ से भी और बहन बैयों की तरफ से भी अला की कर्म नुवाजी है बेशक्त वह रब ही है बेशक्त बेशक लगार में आने का क्या मकसद था बहुत ज्यादा अच्छा गार काल में बेंड भाई जो भी है उनको चाहिए तो उदर से हमें बेजनी पड़ती थी वो परिशान होते थे रेंट ज्यादा पढ़ रहा है क्राया ज्यादा लग रहा है तो इसलिए इसलिए पिर आपने सोचा यह हमने सोचा अब लाहुर में शिफ्ट हो जाए जबर्दस जी बेत्रीम इनके फरनीचर होता है मेरे प्लैट कोने सी चीज़ें होती जो आप फरनीचर में बनाते हैं पहले नंबर फिर दीवान भी पड़ा हूआ है तरस्जा फिर सोफा इक सूपा च्छांटा मॉकमल पेकलि होता है चिक है उने हमारे पास सेगटार है बखाचा होगाए इस कि हवाले से बताएं कि जो आप से सबसे कम कीमत में चार पई है और जो उसके उचे कीमत में सारी डीटे match ऐसे एगर मैं कॉछ सादा छाप है जिसे ले लेना लेना चाहता हो मुरुक्ता दें है ? अर सब उसक्ता में चाहता है! है चौबिस हजार रुप्रें पंद्राइब का जोड़ा पंद्राइब उस का पेर की बात हो रही है यह देंगे महीने बाद जोड खुल गया क्या गरंटी है लाइफ टाइम की गरंटी होती है कुछ पांच साल देता है दस साल देता है ठीक है हम बीस साल की गरंटी होती है जिनाब इनकी सभी फरनीचर की जी जी पर जातर सो रुपय में एक है अगर पेर लेने चाहें तो आपको मिलेगा 15 लडा घर लूडा हजार रुपय का ये थी बगएड ये टेक के चार पाई और टेक वाली बी ठीक होले बाूटी के दिवान के वाले से भी बतादेने? दिवान जो हम दे रहे हैं, वो दे रहे हैं, बाईस हजार रुपेका. बाईस हजार रुपेका? मैं चाहता हूं, इसमें डिजाइनिंग कलर में अपने संद्गे कर लो, वो भी है. जैसे हैं आप हमें कहेंके वैसा करदे भी चापंगंचीा करना चाहिए। ऐसे हैं चीनिन जिनग आप करवा सकते हैं क आपने एक flip में हैं सकते हैं और अब बात कर लेते हैं यह डाइनिंग टेबल पड़ी हुई है मैं चाहता हूं जरा इसके वाले से भी बता दें आजाए मेरे साथ यह बता दें जी छे चेर्स होंगी इसकी और एक टेबल है और शीशा रख देते हैं चीक है यह आप शीशा भी लगना है याद रखेंगा पेपर व चार का ये जी इसकी है टाइ फूट है और यह सोफ पड़ा हुए है यह इस बैट के साथ बनाए हूँ है है और यह सब्सक्राइब में चाहता हूं सपा लेने चाहते हूं और तो मिल जाएगा मुझे अकेला आप सफा ले वह आपको मिल जाएगा चीक है तो इसकी कीमते 3500 पैर बैंतीस जार रिबह में अकेला सोफा मिलेगा इसके भी 20 साल गरेंटी जिस आई आपकी हट्सालकी पीससालकी करेंटी होगी यह जो बालवगारा होती है न इसकी गरेंटी नहीं होती चीक है कि नीचे कि बच्चे करा दें जो के सिर्दें जो टोड़ निए एक ही ही कीमत होगी वैलवट में ये रैक्सिन निए एक ही होगी ये बैड और ये सोफा कितने मिनेंगे बैड तो आपको देंगे ये जिस बड़ा होई बत्तीस बास्यार प्तीस रुपय का यह और पैंथीस का सोफा है यह 67 हो गया है ठीक है बैड 32,000 रुपे का आपको मिलेगा, सोफा मिलेगा 35,000 रुपे का और इस तरह भी पड़ा हुआ है जी, ये बैड, ये उपर वाला, ये बैड की कीमत है 30,000 रुपे का, याद रख लें, बार बार नहीं दो रहा हुआ, इनकी सबी चीजों की गरेंटी है, और इसके साथ ये स जादा आगे है, चीक है, इसमें तोड़ा सा कम है, ये 32 के है और वो कितने का जी, तीस का, वो 30,000 रुपे का बैड है, और ये ब्लेग पड़ा हुआ है, ये उसी का कलर है, ये सेम प्राइस में, ठीक है जी, और ये एक ब्लू पड़ा हुआ हुआ है, आपके पास, शानदा हीं है, ये अकेला चतिसा रुपे का, ये कितने सीटेर है, ये फाइव सीटर ही, ये फाइव है, ये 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 धो चेरे हा गई, ये ये खान ऐस दाओ, और ये वन वन लग्या ये कितने का paniता है, ये ब्लेग पडा हुआ है,ookie सबस् तीनाब को ठीक है और ये इसे साथ का सूफ है ये कितने का जी ये बैड बतीस यह बतीस इसार रुपय का सॉफ है और ये कितने को तीस बैड मिलेगा और यह पढ़ा हुए जी यह जो बैड़ पड़ा हुआ है 37,000 रुपे का है 37,000 रुपे का जनाब आप चेकर ले ले जिए बहुत प्यार प्यार यह यह नया डिजाइन आया है मार्केट में जनाब आपको मिलेगा कितने का जी 37,000 रुपे में चे जुलुफकर भई यह वही डिजाइन है जो आपने और नीचे ने सबाए का स्टील आप जूट बोल रहे तो क्या कहीं अप मैं आपको मैंगनेट लाके चेक करार सकता हूँ अच्छा आप यहां से मर्जीच एम दुबारा भी कुरवा सकते है मैंगनेट से चेक करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं जनाब, ये आप लोहा, चीक है जी, ये देख लें जी, ये लोहा, ये इस वक्त ये मैगनेट लगा हुआ है इसको, ये देख लें, ताकि कोई किसी तरह का कोई कमी कोताही सो कम बाकी ने रह जाए, आपके सामने हैं, अभी मैं लगा के दिखाता हूँ आपको, इसके यहां पर लगा देता हूँ, ये देख लें जनाब, ये नहीं लग रहा, ये देख लें, ये नीचे गिरेगा और इसको लगाओंगा, ये देखें, ये नीचे गिर रहा है, ये देखें, ये जहां पर मैं सम्झूँँगा मुनासिब वहां पर लगाऊंगा यह देखें गिर रहा है यह देखें लग रहा है यह देखें लग रहा है यह देख ले मैं छोड़ूंगा गिर जाएगा यह देखें यह देखें यह सारा स्टील है माशाला से यह देखें यह देखें इदर आजें यहां पर लगा के दिखाता हूं यहां पर नीचे आगया और स्टील के पास फरनीचर होता है जो भी भी आप से लेते हैं सब को चेक कर वा कर देते हैं जिसका दिल चाहे जनाब वो चेक कर लें सूपर दूपर आफर वाली चीज आगी है सोफा कम बैड स्टील में लकडी में तो आपने बहुत सारे देखे होंगे लेकि ताकि आपको आईडिया हो कि आपका सोफा कमबैड किस तरह का यह देके हैं यह पूरा सफा कमबैड हात है और इसकी बी सब दूपर किसम की πॉरश देनी है आपने इसकी जो पैनल बिल्कुल प्राइज मुनासब हैं जिस रेड़र तैक्रींka आप चास है हमें यह देरए द देख लें जी ये है पूरा स्टील का सोफ है बीस साल तक ये जनाब गरंटी आपको मिल रही है कहीं नहीं जाने वाला और आज हैं जी जहेज पैकेज आपको दिखाते हैं क्योंकि ये भी बहुत जरूरी है बताएं जनाब जुलफकार भाई जहेज पैकेज की तरफ हम लोग बता दे जिसकेज जो माल है जैदा लगा हुआ है ठीक है भोटा पैम लगा है 2222 का चीक है तो इसमें जहेज पैकेजे देंगे एक स्याथि जार रप्य में हैं एक लाक अस्यार रप्य में आपको यह जहेज़ पैकेज मिलेगा और इसमें क्या क्या चीज़े आप पहले नमर बैड आएगा बैड आगया ड्रेसिंग टेबल आएगा इस्ट्री स्टेंड आगया अपना शोकेस आएगा शोकेस आगया तो सोफा सेट आएगा और मैटर्स की विज़ की साथ आएगा एक लाख एक लाख एक लाख एक लाख एक लाख एक लाख ऐसी जार रुपए में बीस साल की गरेंटी होगी और एक यह बैड पड़ा होगा जी बड़ा आपने हाइड शाइड दे के बड़ी लाइट इसके लगाई हूई इसका भी बताई यह जो बैड़ इसका रेंड है और आपने बताया कितने का मिलेगा इसका टोटल जहेज में की दो लाक दस हजार रुपे में जनाब आपको यह पूरा पैकेज मिलेगा चीजें गिन्वादी है इन्होंने और एक यह आगे बैट पड़ा हुआ है इसका बिताई है वह जो पड़ा हुआ है जो पीछे देख में इसकी अलग जाए और इसमें शामिल है यह मुकंल जो है जए मैंट्रस आगए है जो आपकी अपनी तो फुद हमने कारीगा रखे हुए तो फुद ही काम पर आते हैं चिक है तो हमेरा गुदाम भी अपना एफेक्टर भी अपनी है ठीक है शोरूम भी अपना चीक है यह बैड पड़ा हुआ है जी जरा यह इसके वाले से बता दें सर यह बैड मिलेगा आपको आठाइस हजार रुपाय का यह शांदार किसम का बैड मिलेगा सबसे कम कीमत का बैड यह अच्छा इसके साथ भी कोजे फैक के वाला दे ना जी गिफ्ट इसके साथ जी हैज बेकर आपको देंगे एक लाग चालिसाना रफेटा एक लाख चालिसजार रुपाय बेड होगा, ड्रेसिंग होगी, साइड टेबल's होगी जी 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 ऑफा होगा, मैट्रस साथ होगा और उड है जे ये जो तीन अपना तरफाई चेट है ये आपको मिलेगा 15000 फ़ाइब है 15000 फ़ाइब है जे पूरा मिलेगा और ये सोफ़ा पड़ा हुआ जी ये सोफ़ा जो बड़ा हुआ एक बड़ा हुआ इसका का है अच्छा जुल्फकर भी ये बताएं ये स्टेंड पड़ा है सबसे पहले इसका साइज बता दे और फिर इसका रेड़ का जो साइज है यो फुल साइज है चार फुट नब आईए ठीक है और दो फुट चुड़ाइए ठीक है और जो इसकी आईट है वो तीन फुट है अच्छा और रेट ये उसकी ताकी बगहरा है चीक है दो बॉक्स जी चीक है ये देख लें जी इसमें ड्राव भी है दो इसमें अलमारियां भी मौझूद है रेट बताएं जी इसका सर इसकी केमतें 15,000 रुप्या ये 15,000 रुप्या ये 15,000 रुपय में आपको ये मिलेगा अच्छा जुलफकर भाई अगर कोई बहुत में कहता है कि मुझे अकेली ड्रेसिंग चाहिए मिसाल की तोर पर वह लगी हुई है इससे वह उसके साथ वह लगी मुख्लिफ है ना तो इनके रेट कहां से स्टार्ट होते हैं जैसे ये पड़ा है जमशेद भाई चीक है इसक अब को मिलेगा ये 25 और वह 20 तो बाकी जो आपने बैटर दे पूछे ना बैड के रेकीमत जी अगर आप साइड टेबल साथ में लेना चाहते हैं तो साइड टेबल की कीमत अलग होती है वह 6,000 प्रेका जोड़ा है अच्छा जो आप बैड जो आपने कीमते जतनी भी हैं जूले की तरफ बलके आपको जूला बकाइदा से जूल के दिखाते हैं लेंगन आप जूले के उपर में बैट गया हूँ और जूलफकार भई हमारे साथ मौजूद है जूलफकार भई इस जूले की सबसे पहले तो क्वालिटी बताए ना सर इसमें बहुत अची क्वा जूला लेने जाते हैं मार्कीट में तो किमत इसकी तकरीबन मैंके तो कम से कम भी 50,000 प्या होगी चीक है और आप कितने में लेंगे हमारी इसकी कीमत 35,000 पैंतिस हजार रुपे जुनावा आपको यह जूला बिलेगा यह बडों वाला यह बड़ों वाला बच्चों वाला जूला भी होता है उसकी कीमत जो हमारी सफास है वह कम से कम 15,000 पैर यह बीस जार पै कभी 25,000 पैर इक सवाल का जवाब देजिएगा पाकिस्तान की किसी भी शहर में आप लोग भी किसी भी शहर में बगाल करता है भी फूल पे अडर चाहिए जैसे भी ओम जो माल अगर एक किस तरह करना पड़ेगा मतलब 25 प्रसेंट आपको देदे जो भी प्याना करते हैं जो भी प्याना कर सकते जो भी प्याना करेंगे उसके बाद जर्मों से टाइम लेंगे जैसे भी ज्यादा भी आड़र आ रहे हैं तो टैम लेंगे दस दा दिन के लें पंदरा दिन का लें जब माल त्यार होगा फिर उसको काल करेंगे टोवुटल पेमेंट हमने पहले लेनी उसके बाद फिर हमने वह वाल जो है मुझा बहुत शुक्रिया जी रख देने के लिए यह थे जनाव आज की एपिसोड एपिसोड कैसी लगी आर्टिकल कैसे लगे प्राइसिस कैसी लगी इस सारी बाते हैं आपने भाई को बतानी है कमेंट सेक्शन में आज तक के लिए इतने इस द्वा के साथ के लापाक आप लोगो खुश्चुक्रम रखें शाद रहें नहीं जमशेद बदर को दे इजादत इंचला नेक्स एपसोड में किसी नहीं टॉपिक के साथ किसी नहीं प्लेश के साथ फिर से आज रहोंगे तब तक के लिए लाने के बान पाकिस्तान जिन्दा पार अजिए सुए के लिए बान पार